जी हाँ दोस्तों, पूरे चार साल की मेहनत के बाद, चालीस से ज़्यादा एग्ज़ाम्स में फ़ेल होने के बाद आखिरकार मुझे एक सरकारी नौकरी मिली गई। मैं आप सभी लोगों का मोटिवेशनल फैक्ट्री के इस youtube चैनल पर स्वागत करता हूँ। आइए जानते हैं मेरी ये अजीब सी उतार चढ़ाव भरी जर्नी कैसी रही। ये बात है सन 2017 की, जिस साल मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई थी। उसी साल SSC CGL 2017 के फॉर्म निकले थे। तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा कि एक ऐसे फॉर्म हैं और उसमें बहुत अच्छी जॉब मिलती है, रेप्यूटेड गवर्नमेंट जॉब मिलती है, तो फॉर्म भर दें। तो मैंने ऐसे ही कैजुअली फॉर्म भर दिए, क्योंकि मेरी प्लेसमेंट तो हो चुकी थी। तो मुझे लगा, तो मैंने इतने ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया। मुझे लगा कि ठीक है, अगर हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो अपनी तो जॉब है ही। तो मैंने सिर्फ थोड़ी मोड़ी तैयारी करी, जब तक मेरी ज्वाइनिंग नहीं आई मैं थोड़ी मोड़ी तैयारी करी, फॉर्म फिल कर दिए और टीयर वन का एग्ज़ाम दे दिया। उसके बाद मेरी ज्वाइनिंग आ गई और मैं चले गया साउथ में एक एमएनसी में जॉब करने। लेकिन 10-15 दिन ही हुए थे मुझे जॉब करते करते और SSC CGL का 2017 का टीयर वन का रिज़ल्ट आ गया। तो उसमें मेरा नाम शॉर्ट लिस्टेड था। तो मैंने बोला ठीक है यार, ये तो बहुत कम तैयारी करके नाम भी शॉर्ट लिस्टेड हो गया है। और उस वक्त मैं इतना ज़्यादा जानता नहीं था कि कट ऑफ से ज़्यादा नंबर भी लाने होते हैं, उसका भी फ़ायदा मिलता है, वो सब चीज़ें मैं कुछ जानता नहीं था। मुझे लगा कि बस कट ऑफ क्लियर हो गई तो भाई लगता है जॉब भी मिल जाएगी। तो मैंने क्या करा, रिज़ाइन कर दिया जॉब से, क्योंकि एक तो आ, मैं नॉर्थ का रहने वाला हूँ और साउथ में जॉब थी, तो इसलिए मैंने रिज़ाइन कर दिया जॉब से। और वापस जब मैं आया तो एक डेढ़ महीना था, तो मैंने जब उसकी एक डेढ़ महीने तक तैयारी करी, लेकिन मेंस में मेरी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही और आ, मैं रेस से बाहर हो गया। तो अब बात ये थी कि जॉब भी मेरे हाथ से जा चुकी थी और CGL 2017 भी मेरे हाथ से जा चुका था। लेकिन मैंने बोला कोई बात नहीं, 17 चले गया, 18 आने वाला है, कोई बात नहीं। लेकिन 2017 वाले एग्ज़ाम पे बहुत लंबा कोर्ट केस चला, काफ़ी पेपर लीक ये सब चीज़ें उसमें थी। तो मैंने बोला कोई बात नहीं, और भी गवर्नमेंट जॉब्स होती हैं, S B I, I B P S, F C I और भी बहुत सारी होती हैं। तो मैंने वो सारे फॉर्म्स भरे और आ, लेकिन मैंने कोचिंग नहीं ली दोस्तों, क्योंकि मुझे लगता था दोस्तों कि ऑनलाइन इतना कंटेंट अवेलेबल है, इतनी सारी बुक्स, इतनी सारी पी डी एफ्स, इतना सब कुछ है कि कोचिंग की कोई ज़रूरत है नहीं। दोस्तों मैंने इसी से तैयारी करी। youtube पे जितने भी फेमस टीचर्स थे, जो भी फेमस बुक्स थी, मतलब सब कुछ मैंने करा, जो भी एक एस्पिरेंट कर सकता है वो सब कुछ मैंने ट्राई करा दोस्तों। लेकिन हो ये रहा था कि मैं छोटे से छोटा एग्ज़ाम भी क्लियर नहीं कर पा रहा था दोस्तों। मुझे बार बार निराशा ही हाथ लग रही थी। तो मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आ चुका था दोस्तों। आप खुद सोचिए कि एक तरफ तो मेरी जॉब थी, मैं दोस्तों से बात करता तो वो बोलते अब मेरा पैकेज इतना हो गया, इतना हो गया, ये हो गया, वो हो गया। ऊपर से एसएससी का या फिर किसी भी गवर्नमेंट जॉब का कोई भी एग्ज़ाम मुझसे क्लियर नहीं हो रहा था।
तो ऐसे में मैं जो ऐसे में मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आ गया था। तो ऐसे डिप्रेशन में मेरे माता पिता ने मेरा साथ दिया। तो मेरे माता पिता ने मुझसे कहा कि देख बेटे, हमारे पास कोई बहुत लंबा चौड़ा बैंक बैलेंस तो है नहीं, कोई बहुत ज़्यादा ज़मीन जायदाद तो है नहीं, हमारे पास क्या है, हम लोगों को आगे क्या चीज़ बढ़ा सकती है, वो है पढ़ाई। हमारी तरक्की हो सकती है तो वो सिर्फ पढ़ाई के रास्ते से। तो इसलिए तू मेहनत करता रहे, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे। अभी भले ही तू फेल हो रहा है, लेकिन मेहनत मत छोड़, हिम्मत मत हार और लगा रहे, एक ना एक दिन तुझे सक्सेस ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों यही हुआ और इस साल एक अप्रैल 2021 को राधा वल्लभ लाल कृपा से जब SSC CGL 2018 का रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ तो उसमें मेरे नाम के आगे जो कोड लिखा था वो था बी ट्वेंटी थ्री, यानी कि मुझे एक्साइज इंस्पेक्टर की जॉब मिली है दोस्तों। दोस्तों इससे दो महीने पहले ही एम टी एस का रिज़ल्ट भी डिक्लेयर हुआ था, उसमें भी मेरी कट ऑफ क्लियर हो रही थी, लेकिन लेकिन मैं एम टी एस का टी एल टू का एग्ज़ाम देने ही नहीं गया था दोस्तों, क्योंकि मेरे सी जी एल में टी एल टू तक अच्छे मार्क्स थे। तो मुझे लगा कि मुझे कोई ना कोई पोस्ट तो मिल जाएगी, भले इंस्पेक्टर ना मिले तो कोई ऑडिटर मिल जाए, टी ए मिल जाए, कोई ना कोई पोस्ट तो मुझे मिल जाएगी। इसलिए मुझे लगा कि मुझे एक सीट ख़राब नहीं करनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि हम सब जो तैयारी करते हैं एसएससी की ज़्यादातर हम्बल बैकग्राउंड के ही होते हैं। तो एक छोटी से छोटी सरकारी नौकरी पाने की भी जो खुशी होती है वो मैं अच्छी तरह जानता हूँ दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों मैं कोई सीट वेस्ट नहीं करना चाहता था, क्योंकि मैं जानता हूँ कि एक जब आपकी गवर्नमेंट जॉब लगती है तो ना सिर्फ आप बल्कि आपका पूरे परिवार को खुशी मिलती है दोस्तों। तो यही मैं अपील आपसे भी करूँगा दोस्तों कि आपको भी अगर कोई मौका मिले सीट वेस्ट होने से बचाने का तो आपको भी ज़रूर करना चाहिए। अब दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं इस कोविड पेंडेमिक में हमारा पढ़ने का मन करता नहीं है, क्योंकि सारे एग्ज़ाम्स पोस्टपोन्ड हो चुके हैं। तो मन में ये रहता है कि अभी कोई एग्ज़ाम ही नहीं है, नहीं है, उनकी कोई डेट्स ही नहीं है, तो अभी क्या पढ़ें। लेकिन दोस्तों आपको ये याद रखना है, ये वक्त भी कभी ना कभी तो ज़रूर बीतेगा और उस वक्त आपका कैसा होगा ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप इस वक्त क्या कर रहे हो दोस्तों। अब इस वक्त दो तरीके के स्टूडेंट्स हैं दोस्तों, एक तो वो जो कि ये सोचेंगे कि अभी तो कोई एग्ज़ाम्स ही नहीं है, जब होंगे एक दो महीने पहले पढ़ लेंगे। और कुछ स्टूडेंट कैसे होंगे दोस्तों जो कि चाहे कछुए की चाल से ही सही लेकिन जो चल रहे हैं दोस्तों। तो आप देखेंगे दोस्तों जब ये बुरा टाइम भी बीत जाएगा और जब एग्ज़ाम्स आएंगे तो कौन फ़ायदे में रहेगा दोस्तों? वही लोग जो अभी चल रहे हैं, चाहे बहुत स्लो स्पीड से भी चल रहे हैं लेकिन चल रहे हैं। और जो अभी ये सोच रहे हैं कि बाद में पढ़ लेंगे, जब कर लेंगे तब कर लेंगे, वो दोस्तों वो बाद में ये सोचेंगे काश हमने जब पढ़ लिया होता, उसकी बात मान ली होती, ये कर लिया होता। क्योंकि दोस्तों ऐसा तो नहीं है कि एग्ज़ाम्स नहीं होंगे, वो कभी ना कभी तो ज़रूर होंगे, उनकी ज्वाइनिंग भी आएगी, रिज़ल्ट भी आएगा, सब काम होंगे दोस्तों। तो आपको इस वक्त क्या करना है, अपने फ़्लो को नहीं टूटने देना है। भले ही आप थोड़ा थोड़ा पढ़िए, मैं ये नहीं कह रहा कि आप पूरे दिन पढ़ते रहिए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, लेकिन अपने फ़्लो को मत टूटने दीजिए। और दोस्तों एसएससी जैसे जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनका जो लंबा प्रोसीजर चलता है दोस्तों, तो इसमें स्टूडेंट्स की गलती करने के आसार उतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं दोस्तों। अगर आपने किसी भी स्टेज पर छोटी भी गलती, कोई छोटी से छोटी भी गलती करी दोस्तों, तो वो पूरा आपके रिजल्ट पर इफेक्ट डालती है दोस्तों।
अब जैसे कि मैंने ही, मुझे चार साल लग गए, हालांकि पूरा फॉल्ट मेरा नहीं है क्योंकि मैंने C G L two thousand eighteen clear करा है और अब टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में उसका रिजल्ट आया है, तीन साल बाद तो उसका रिजल्ट आया है। लेकिन तब भी ऐसी छोटी मोटी कई सारी गलतियाँ होती हैं दोस्तों जो कि हमें अभी पता नहीं होती, लेकिन बाद में उससे हमें काफ़ी नुकसान होता है दोस्तों। अब बात यह है दोस्तों कि काबिलियत सब में होती है लेकिन कामयाबी सबको नहीं मिलती। तो ऐसा क्यों होता है? काबिलियत को कामयाबी तक पहुंचने के लिए मेहनत की ज़रूरत है दोस्तों, हार्डवर्क की ज़रूरत है। लेकिन ये स्टेटमेंट भी अधूरी है। मेहनत और हार्डवर्क की ज़रूरत तो है, लेकिन वो राइट डायरेक्शन में ज़रूरी है दोस्तों। अब मान लीजिए कितनी गर्मी पड़ रही है इन दिनों, आप किसी पेपर को लेके जाके धूप में रख दीजिए, क्या वो जलेगा? नहीं जलेगा। सनरेज में वो काबिलियत तो है लेकिन वो बिखरी हुई है, उनकी जो रेज़ हैं वो चारों तरफ डिस्पर्स हैं, तो वो पेपर नहीं जलेगा। लेकिन अभी आप कॉन्वेक्स लेंस ले जाइए और सन की रेज़ को फोकस्ड कर दीजिए उस पेपर पे, तो वो तुरंत जल जाएगा। तो इससे क्या साबित होता है? इससे दोस्तों यही साबित होता है कि हम हम सबके पास भी एनर्जी है, हम सबके पास भी वो काबिलियत है दोस्तों, लेकिन हमने उसको अलग अलग डायरेक्शंस में लगा रखा है, अलग अलग चीज़ों में हमारी एनर्जी बटी हुई है दोस्तों। अगर हम फोकस्ड कर लें बहुत कम टाइम के लिए, देखो मैं मुझे लगता है कि सी जी एल जैसे एग्ज़ाम में पाँच से छः महीने के हार्डवर्क सफिशिएंट है दोस्तों, अगर आप राइट डायरेक्शन में करते हैं तो। अब आप ये देखिए, पाँच से छः महीने की मेहनत करके फुल फोकस्ड होके अगर आप कोशिश करते हैं और आपको एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब मिल जाती है जिससे कि आपकी आने वाली पूरी लाइफ अच्छी सेटल हो जाती है, तो उसमें हर्जी क्या है दोस्तों। और साथ ही साथ आप अपने जो पुराने ट्रैक रिकॉर्ड हैं, अभी हमें ऐसा लगता होगा कि टेंथ में काश हमने अच्छा कर लिया होता, ट्वेल्थ में अच्छा कर लिया होता, ग्रेजुएशन में अच्छा कर लिया होता, ये सब सबको लगता है दोस्तों। तो ये सब जो हमारे ट्रैक रिकॉर्ड हैं, जो हमने गलतियाँ करी हैं, उसको मिटाने के लिए बस हमारे पास बस हमें पाँच छः महीने की मेहनत करनी है दोस्तों। पाँच छः महीने की मेहनत के बाद जब आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी तो आपसे कोई नहीं पूछेगा कि आपने ग्रेजुएशन कहाँ से करी है, ट्वेल्थ कहाँ से करी, क्या हुआ, ये हुआ, वो हुआ, कोई कुछ नहीं पूछेगा। वो बोलेगा अच्छा भाई लड़का गवर्नमेंट ऑफिसर बन गया है, बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों इससे आपको भी प्राउड फील होगा, आपके पेरेंट्स को भी प्राउड फील होगा, भले ही अपने लाइफ में अब तक कुछ अचीव ना कराओ। और दोस्तों ऐसा नहीं है कि एसएससी क्लियर करना कोई बहुत मुश्किल काम है, आप, आपको बहुत ज़्यादा आपको ब्रिलियंट होने की या जीनियस होने की ज़रूरत है, ऐसा नहीं है दोस्तों। मुझ जैसे एवरेज स्टूडेंट ने भी जब क्लियर कर दिया तो आप भी कर सकते हो दोस्तों। लेकिन बस ज़रूरत क्या है, ज़रूरत है तो एक आपके दृढ़ विश्वास की और आपकी एक सच्ची कोशिश की, और ज़रूरत है पाँच छः महीने डट के मेहनत करने की दोस्तों। और जब भी पाँच छः महीने भी बीत जाएंगे दोस्तों, जैसे कि आपके ज़िंदगी के बीस इक्कीस साल देखो आपने आराम से बिता लिए, आपको लगता होगा अभी कुछ दिन पहले मैं छोटा बच्चा था, ये करता था वो करता था, लेकिन बीस इक्कीस साल आराम से बीत गए। ऐसे ये चार पाँच महीने भी जब आराम से बीत जाएंगे और दोस्तों आपको जब सक्सेस मिल जाएगी तो आप इसको पीछे मुड़ के देखोगे? नहीं देखोगे, आप अपनी सक्सेस को एंजॉय करोगे दोस्तों। और वहीं पे अगर आपको सक्सेस नहीं मिली तो आप दोस्तों पीछे मुड़ के देखते रहोगे कि हमने उसको फॉलो कर लिया होता, उसकी बात मान ली होती, ये कर लिया होता, वहाँ पे कर लिया होता, तो ये सब चीज़ें चलती रहें चलती रहेंगी फिर दोस्तों। इसलिए मैं तो यही एडवाइस देना चाहूँगा दोस्तों कि ये आपके पास बहुत ही सुनहरा मौका है, आपको इसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए।
और आपको अपने आप को कभी भी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए कि मैं इंग्लिश में कमज़ोर हूँ, मैं मैथ्स में कमज़ोर हूँ, मैं आप किसी में भी कमज़ोर नहीं हो। बस ये है कि आपको इम्प्रूव करना है, आपको बस इम्प्रूव करना है, इम्प्रूव करने की कोशिश करनी है दोस्तों, एक सच्ची कोशिश करनी है और आप देखोगे कि सक्सेस आपके पास होगी और आप एक अच्छी लाइफ जी पाओगे दोस्तों। तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ ये वीडियो मैं एंड करता हूँ दोस्तों। आपके जो भी विचार हैं, जो भी आपकी राय हैं, उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो दोस्तों।